गुड मॉर्निंग बच्चों। देखिए, ये Thermodynamics का लेक्चर सेवन है। छः लेक्चर पहले हो चुके हैं। देखिए, आपको मालूम है कि कोविड नाइन्टीन के कारण आप लोग कॉलेज नहीं आ पा रहे हैं और नियर फ्यूचर में भी दिख नहीं रहा कि आप लोग कब कॉलेज आप आ पाएँ। तो आप इन लेक्चर्स को सीरियसली लें और जो आपको ई कंटेंट और ये जो लेक्चर का वीडियो जो मिल रहा है उनको आप सुनकर नोट्स बना लें और उससे आप पढ़ाई करें। तो आगे इस लेक्चर को शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले जो टॉपिक है वो है ENTHALPY और heat content of a system या तंत्र की ENTHALPY या पूर्ण ऊष्मा। और इसी में हम देखेंगे डेल्टा एच और डेल्टा ई के बीच में क्या रिलेशन है। मान लें यदि कोई सिस्टम है जिसकी हम अवस्था में परिवर्तन करा रहे हैं, यानी कि वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जा रहा है और कंडीशन ये है कि आयतन हमने स्थिर रखा है। तो आयतन स्थिर रखा है, इसका मतलब change in volume dV is equal to zero. Now first law of thermodynamics से आपको मालूम है Q is equal to होता है डेल्टा ई प्लस डब्ल्यू। अब W की वैल्यू हम रख दें तो W की वैल्यू क्या हो जाएगी, integration from V one to V two P D V. अब आपको मालूम है कि आपने चेंज इन वॉल्यूम ज़ीरो रखा है, इसलिए यदि आप पी डी वी में डी वी की वैल्यू ज़ीरो रख देते हैं तो delta E is equal to क्या आ जाता है, क्यू वी के बराबर आ जाता है। तो देखिए क्यू वी क्या चीज़ है, स्थिर आयतन पर अवशोषित ऊष्मा, यानी कि heat absorb at constant volume. और फिर इस इक्वेशन से देखिए ये स्पष्ट है कि स्थिर आयतन पर जो अवशोषित ऊष्मा है वो सिस्टम की आंतरिक ऊर्जा के बराबर है। Heat absorb at constant volume is equal to change in internal energy. और चूँकि Q स्टेट फंक्शन नहीं है, आपने पहले भी पढ़ा था कि Q जो है वो अवस्था फलन नहीं होता, परंतु QV अवस्था फलन है। जो QV आप देख रहे हैं ऊपर वो क्या चीज़ है, वो स्टेट फंक्शन है। क्यों? क्योंकि इसका मान डेल्टा ई के बराबर है और डेल्टा ई आपको मालूम है वो क्या चीज़ है, वो एक स्टेट फंक्शन है। नाउ नेक्स्ट हम देखते हैं कि यदि हम सिस्टम में चेंज स्थिर दाब पे कराते हैं, अभी आपने देखा सिस्टम में हमने चेंज कराया था स्थिर आयतन पर और हमारे सामने क्या रिलेशन आ गया कि Q V is equal to delta E.
यदि मान लें कि हम सिस्टम में चेंज कांस्टेंट प्रेशर पे कराएँ, स्थिर दाब पे यदि हम कराते हैं, और यदि मान लें कि क्यूपी स्थिर दाब पर अवशोषित ऊष्मा है, QP is heat absorb at constant pressure, और यदि सिस्टम का जो वॉल्यूम है, आयतन है, वो इनिशियल और फाइनल स्टेज में क्रमशः we one तथा we to है तथा इंटरनल एनर्जी ई वन तथा ई टू हो, तो फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics से आपको मालूम है क्या होता है, Q is equal to delta E plus integration P D V। अब चूंकि दाब स्थिर है इसलिए दाब को हम इंटीग्रेशन के लिमिट के बाहर ले लेंगे और डी वी को V two minus V one, V one कर दें तो वो डेल्टा we के बराबर हो जाता है। देखिए यहाँ पर, तो अब क्या हो गया, Q P is equal to delta E की जगह हम क्या रख सकते हैं, E two minus E one plus P, delta V की जगह हमने रख दिया V two minus V one. Now Q P is equal to E two minus E one plus bracket खोलिए P V two minus P V one. Next में थोड़ा सा इस वाले इक्वेशन में हमने रीअरेंज कर दिया है इक्वेशन, ऊपर वाले इक्वेशन को, तो इस इक्वेशन से इस इक्वेशन में क्या आ गया, इस इक्वेशन में देखिए क्या आता है कि Q P is equal to E two plus P V T, P V two minus E one plus P V one. अब एच इज इक्वल टू हमें मालूम है होता है ई प्लस पी वी, तो, तो हम फिर हम Q P is equal to क्या लिख सकते हैं, Q P is equal to H two minus H one या Q P is equal to delta H. तो क्यू पी क्या है, heat absorb at constant pressure. अब ई, पी तथा we state function, अवस्था फलन है, इसलिए एच भी स्टेट फंक्शन है। इसी प्रकार डेल्टा एच तथा क्यू पी दोनों स्टेट फंक्शन हो गए। आपको पहले भी पता है क्यू अवस्था फलन नहीं है, लेकिन क्यू पी अवस्था फलन या स्टेट फंक्शन है। क्यों? क्योंकि वो डेल्टा एच के बराबर है और डेल्टा एच एक अवस्था फलन होता है। नो किसी सिस्टम की जो ENTHALPY चेंज है यानी कि डेल्टा एच, उसकी जो आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि और सिस्टम के द्वारा किए गए कार्य के बराबर होता है। तो delta H is equal to delta E plus P delta V. जो ई के समान जो एच का वास्तविक मान भी हम ज्ञात नहीं कर सकते, परंतु चेंज इन ENTHALPY को हम ज्ञात कर सकते हैं। तो ये आपने देख लिया, एक आपको रिलेशन मिल गया क्यू वी जिसका मान डेल्टा ई के बराबर है, और दूसरा आपको मिल गया क्यू पी कि जिसका कि मान डेल्टा एच के बराबर है। नाउ अब हम नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, वो है HEAT CAPACITY या ऊष्मा धारिता।
तो देखिए, सबसे पहले HEAT CAPACITY क्या है? तो the HEAT CAPACITY of a system is defined as the amount of heat required to raise the temperature of the system through 1 degree centigrade और 1 केल्विन। या किसी तंत्र की ऊष्माधारिता, ऊष्मा की वह मात्रा है जो तंत्र का ताप 1 डिग्री सेंटीग्रेड या 1 केल्विन बढ़ाने के लिए आवश्यक होती है। और चूँकि सी का मान ताप के साथ परिवर्तित होता है, इसलिए हम इसे माध्य ऊष्माधारिता टर्म यूज़ करते हैं। अब इसका क्या मतलब हुआ कि सी का मान ताप के साथ वेरी करता है? इसका मतलब ये हुआ, मान ले किसी सिस्टम, कोई जो भी आपने तंत्र ले रखा है और उसका ताप हमें पाँच, फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पर वो सिस्टम है और उसको हमें 6 डिग्री सेंटीग्रेड पे करना है, तो हमें कुछ ऊष्मा देनी पड़ेगी। मान ले वो ऊष्मा क्यू वन है। अब इसी सिस्टम का ताप मान ले 15 डिग्री सेंटीग्रेड है और उसको हमें 16 डिग्री सेंटीग्रेड करना है, तो अब इस समय भी हमें ऊष्मा देनी पड़ेगी, तो मान ले ये ऊष्मा क्यू टू है। अब सेम तंत्र है और सेम तंत्र में ये जो क्यू वन और क्यू टू है ये दोनों बराबर नहीं हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो ऊष्माधारिता है वो टेम्परेचर के साथ चेंज कर रहा है। इसीलिए हम ऊष्माधारिता की जगह हम जो टर्म यूज़ करते हैं वो होता है माध्य ऊष्माधारिता या मीन HEAT CAPACITY, जिसको हम सी बार से डिनोट करते हैं। यदि मान लें किसी सिस्टम को हम क्यू ऊष्मा देते हैं और उसका ताप टी वन से बढ़कर टी टू हो जाता है, तो mean HEAT CAPACITY C bar is equal to Q upon T two minus T one. अब मान लें कि हमें एक्चुअल HEAT CAPACITY ज्ञात करनी है, तो एक्चुअल HEAT CAPACITY ज्ञात करने के लिए टी वन और टी टू के बीच में अंतर बहुत कम या अनंत सूक्ष्म होना चाहिए। तो मान लें कि डेल्टा क्यू मान लीजिए स्मॉल अमाउंट ऑफ हीट है जो कि एब्जॉर्ब हो रहा है सिस्टम के द्वारा और उससे टेम्परेचर सिस्टम का स्मॉल अमाउंट में बढ़ रहा है डी टी। तो HEAT CAPACITY या actual HEAT CAPACITY is equal to क्या हो जाएगा, delta Q upon D T. चूँकि सी जो है वो स्टेट फंक्शन नहीं है and depends upon the path, इसलिए सी भी स्टेट फंक्शन या अवस्था फलन नहीं है। तो इसका मतलब सी क्या है, पाथ डिपेंडेंट है, पाथ पर निर्भर करता है। तो पाथ पर निर्भर करता है इसलिए हमें सी का की कंडीशन बतानी होगी कि, कि सी का मान हमें यदि ज्ञात करना है कि उसकी वैल्यू ज्ञात करने के लिए हमें कंडीशन क्या बतानी पड़ेगी कि ये स्थिर आयतन पर हो रहा है या स्थिर दाब पर हो रहा है, ये हमें बताना पड़ेगा। And therefore there are two types of HEAT CAPACITY, HEAT CAPACITY at constant volume and HEAT CAPACITY at constant pressure.
ना सबसे पहले ले ले HEAT CAPACITY at constant volume, that is C V यदि कहें तो आप देख रहे हो कि आपके सामने कि हमने क्या माना है कि heat absorb by the system at constant volume, यानी कि स्थिर आयतन पर जो अवशोषित ऊष्मा है उसको हमने क्यू वी से डिनोट करा है, और टेम्परेचर सिस्टम का बढ़कर टी वन से टी टू हो जाता है, यानी कि क्यू वी अमाउंट की ऊष्मा हम सिस्टम को देते हैं और ताप टी वन से बढ़कर टी टू हो जाता है। तो HEAT CAPACITY at constant volume that is C V is equal to Q V divided by T two minus T one at constant V. अभी आपने पीछे देखा कि Q V is equal to delta E के बराबर है, तो फिर हम सी वी का मान क्या रख सकते हैं, C V is equal to delta E upon T two minus T one at constant volume. Now for a very narrow range of temperature, यानी कि डी टी, ताप में अंतर यदि बहुत कम हो that is D T, तो C V is equal to del E upon del T at constant V, यानी कि HEAT CAPACITY at constant volume may be defined as the rate of change of internal energy with temperature at constant volume, यानी कि इस प्रकार प्रति डिग्री ताप बढ़ाने पर तंत्र की आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि उसकी स्थिर आयतन पर ऊष्मा धारिता कहलाती है। Now HEAT CAPACITY at constant pressure ले लें, यानी कि स्थिर दाब पर ऊष्मा धारिता, जिसको हम सी पी से दिखाते हैं। तो मान लें heat absorb by the system at constant P is Q P, यानी कि स्थिर दाब पर जो ऊष्मा अवशोषित हो रही है मान ले वो क्यू पी है, और क्यू पी ऊष्मा अवशोषित करके जो सिस्टम का ताप है वो टी वन से बढ़कर टी टू हो जाता है। तो C P is equal to क्या हो गया, C P is equal to Q P upon T two minus T one at constant P. और चूँकि आपको मालूम है कि Q P is equal to होता है delta E plus P delta V, तो इस इक्वेशन में हम क्यू पी की वैल्यू रख देते हैं और फिर नीचे क्या आ जाता है, चूँकि delta E plus P delta V is equal to है डेल्टा एच के बराबर, तो C P is equal to delta H upon T two minus T one. Now C P is equal to del H upon del T at constant P. Now HEAT CAPACITY at constant pressure may be defined as rate of change of ENTHALPY with temperature at constant pressure. या इस प्रकार प्रति डिग्री ताप बढ़ाने पर सिस्टम की ENTHALPY में वृद्धि उसकी स्थिर दाब पर ऊष्मा धारिता कहलाती है। अब जैसे बीच में एक चीज़ मिस हो गया है जिसमें हमने कहा है कि डेल्टा एच और आप जो रिलेशन आपने लिखा है कि डेल्टा एच और डेल्टा ई के बीच में हम रिलेशन भी बताएँगे। तो देखिए इस पेज पर आ जाते हैं। देखिए इस पेज पर देखिए, यहाँ पर देखिए ये लिखा है, यहाँ तक आ गए हम कि Q P is equal to delta H, ठीक है। अब ये Q P is equal to delta H है, इसकी वैल्यू हम इक्वेशन नंबर वन में यदि रख दें तो क्यू पी का मान यदि हम रख देते हैं तो डेल्टा एच आ जाएगा, ठीक है, और फिर delta E plus P delta V. तो ये जो रिलेशन है वो किसके किसके बीच में है, डेल्टा एच तथा डेल्टा ई के बीच में ये रिलेशन है। तो relation between delta H and delta E is equal to क्या हो गया, delta H is equal to delta E plus P delta V. तो आज बच्चों यहीं तक, नेक्स्ट सेशन में इसके आगे कंटिन्यू करेंगे।